हथेली पर बहुत सी छोटी रेखाएं क्या दर्शाती हैं? हथेली में बहुत अधिक रेखाएं आमतौर पर मानसिक और भावनात्मक भ्रम और उसी के कारण जीवन में बाधा का संकेत देती हैं। नकारात्मक सोच और निराशावाद के लिए अभी प्रवृत्ति हाथ में है और अगर नियंत्रित नहीं किया गया तो अवसाद और चिंता हो सकती है। यह कदापि अच्छा संकेत नहीं है। अच्छी बात यह है कि इस बात की प्रबल संभावना है कि यदि आप अपनी नकारात्मक सोच को नियंत्रित करते हैं तो आप अपने जीवन पर बहुत लाभकारी और सकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं। वह संभावना भी दिखाई दे रही है, इसलिए यह कयामत और निराशा का परिदृश्य नहीं है। एक अच्छी तरह से विकसित हेडलाइन होने का मतलब है कि आप अच्छी तरह से शिक्षित और बुद्धिमान होंगे, लेकिन इसका मतलब यह है कि आप में संवेदनशील होने और ज्यादा सोचने की प्रवृत्ति भी हो सकती है। इस पर अंकुश लगाना होगा। एक बहुत अच्छी जीवन रेखा होना जो दर्शाता है कि आप फुर्तीले, सक्रिय हैं और आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा और जीवन की गुणवत्ता अच्छी होगी। लेकिन जीवन रेखा के बाहर की ओर खिसकने का अर्थ है कि यदि भावनात्मक मुद्दों को नियंत्रित नहीं किया गया तो बाद के भाग में आपका जीवन नियंत्रण से बाहर हो सकता है। इसलिए आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा, अपनी संवेदनशीलता और अपनी नकारात्मक सोच को नियंत्रित करना होगा जो आपकी हथेली में प्रमुखता से दिख रहा है। और जो इस समय सबसे अलग है वह है बिना किसी तर्कसंगत उद्देश्य के निराशावाद और अत्यधिक चिंता।